Hi everyone, welcome back to Shalini Classes. First of all, good evening to everyone. आ जाइए फ्रेंड्स, आपका टाइम हो चुका है, करते हैं अपनी इस क्लास को स्टार्ट। सभी को जय श्री कृष्णा, राधे राधे, राम राम। आज हम यहाँ पर आपका जो पेपर वन है, पेपर वन की दूसरी क्लास है। मैंने कल आपको क्लास ली हुई थी और अभी यहाँ पर मैं दूसरी क्लास करवाने वाली हूँ, जहाँ पर हम लोग जो भाषाई कौशल थे उससे तो पहले से परिचित हैं, उनसे आगे जो भी चीज़ें स्टेप में हैं वो चीज़ें मैं यहाँ पर करवाने वाली हूँ और आपको उसके बारे में फुल डिटेल में बताऊंगी कि अब हमें एक नए कौशल या कह सकते हैं एक नए जो है टॉपिक से हमें रिलेट होना जो हम पहले से जानते हैं, बस उसमें थोड़ी बातें हैं जो हमें एक बार से फिर रिवीजन करनी है और पढ़ लेना है। तो चलिए शुरुआत करते हैं फिर आज की इस क्लास की। आप जुड़े शालिनी क्लास साथ, मैं हूँ शालिनी, सभी का यहाँ पर स्वागत है। आप सभी की ये क्लास दूसरी है। थंबनेल पे आप लोगों को क्लास वन क्लास टू दिखेगा और इसकी प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो आपको ये मिल जाएगा और प्लेलिस्ट में आपको एक एक चीज़ें पॉइंट पॉइंट करके जो भी क्लास स्टेप बाय स्टेप होती जाए वो मिलती जाएगी। आप सभी लोगों को ये बताना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको ढेर सारी लिंक्स दी गई है। आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं, आप नया चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, इसका नाम क्लासेस बाय शालिनी है। और आपको ढेर सारे टेट सीटेट संबंधित जितनी भी किताबें हैं, सुपर टेट संबंधित या आप जो भी किताबें डीएलएड संबंधित लेना चाहते हो, सबका लिंक आपको दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप वहां से ज्वाइन करके अपनी कोई जो बुक्स है या जो सीरीज़ है, ऑल इन वन है, गाइड है, कुछ भी है, तो आप उसको वहाँ से ऑर्डर कर सकते हैं। आपको ईजिली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक अवेलेबल है। तो चीज़ें आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली हैं। हर तरीके से आपको जितना भी सपोर्ट होगा वो किया जाएगा। वैसे भी आपको मालूम होना चाहिए आपके एग्ज़ाम इसी साल में ही होंगे और आपका फोर्थ सेमेस्टर भी कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। आज हम जानेंगे पठन के बारे में। पठन का जो शब्द है उससे तो हम पहले से ही रिलेटेड हैं, नया कोई शब्द नहीं है, हम इसे जानते हैं। हमें इस कोर्स में पठन कौशल और लेखन के कौशल के बारे में, जो पठन की अभिव्यक्ति है, पठन के द्वारा तरीके हैं, लेखन लेखन के द्वारा, उनके बारे में आपके सिलेबस में मेंशन किया गया है। तो उन दोनों टॉपिक के बारे में आराम से समझेंगे और जानेंगे कैसे प्रश्न आते हैं वो भी हम दिखाएंगे। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर बनता है, आपसे सभी पूछते हैं, एग्जामिनर भी पूछते हैं, एग्जाम में लिखने को भी आता है। और क्वेश्चन बनता है कि पठन क्या होता है, पठन से आप क्या समझते हैं, पठन क्या है, अपने शब्दों में बताइए, अपने अभिप्राय को अभिव्यक्त करते हुए बताइए। ऐसे बहुत सारे प्रश्न आपको बनते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है पठन का अर्थ क्या है, हम पठन के अर्थ को क्या समझते हैं, आप सभी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि पठन का मीनिंग अगर एक वर्ड में लिखना हो तो आप क्या बताएंगे। तो कह सकते हैं कि पठन का अर्थ लिखी हुई सामग्री को पढ़ते हुए उसका अर्थ ग्रहण करना, पठन पढ़ना, पठन पढ़ना, पठित काम करना, पढ़ना, अखबार पढ़ना, मैगजीन पढ़ना, न्यूज़पेपर पढ़ना, ट्यूटोरियल्स पढ़ना, ठीक है, ब्लॉग्स पढ़ना, तो बहुत सारी चीज़ें हैं, ऑटोबायोग्राफी पढ़ना, ठीक है। तो यहाँ पर है कि पठन का अर्थ है लिखी हुई सामग्री, जो भी चीज़ें संक्षिप्त में या बहुत ही विवरण तरीके से लिखित हुई है, लिखित हुई प्रेजेंट है या लिखित सामग्री के रूप में आपके सामने है, तो वह लिखित हुई जो भी सामग्री अवेलेबल है या जो भी मटेरियल अवेलेबल है, आप उसको जब पढ़ रहे हैं, व्हेन यू रीड आउट, जब आप उसको एक एक करके पढ़ रहे हैं तो उसके अर्थ को आप एक्सेप्ट कर रहे हैं, उसके अर्थ को भी आप समझ रहे हैं, उसके अर्थ को भी आप समझने का प्रयास करें और उसके बाद आपने जो उस चीज़ को पढ़ा, आप उस पर अपना मंतव्य रख रहे हैं, आप उस पर अपनी सोच को, अपने विचार को स्थिर करने का और फिर उसके ही अनुसार अपने व्यवहार में जो है आप व्यवहार करने का तरीका सोच रहे हैं कि हमने कोई चीज़ पढ़ी, हमने कोई चीज़ सीखी है तो उसको कहाँ कहाँ पे हमें कहाँ कहाँ पर अमल करना है, हमें अपने सोच के नज़रिए को कैसे चेंज करना है। भाव को ध्यान में रखकर किसी लिखित भाषा को पढ़ना ही पठन। जब हम भाव को ध्यान में रखकर कोई चीज़ लिख रहे हैं तो पठन पठन कौशल, कौशल का मतलब एक योग्यता होती है जो हमें लिखना बोलना वो पाली में आता है। भाषा के चार कौशल होते हैं, सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना। इस बात से हम बहुत अच्छे से अवगत हमें मालूम है। तो पठन का मतलब ये नहीं होता है कि सिर्फ उसको का से कबूतर, खा से खरगोश, गा से गमला, घा से घर, ये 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 ऐसे पढ़ते जाओ, ये नहीं होता। पठन का मतलब क्या होता है कि अगर हम कोई चीज़ लिखित चाहे अफगार अफगार जो है अखबार हो, मैगज़ीन हो और पत्र हो या कुछ भी हो, अगर हम पढ़ रहे हैं, कोई औपचारिक पत्र हो, कुछ भी हो, निबंध हो, पैराग्राफ हो, तो सारांश हो, कुछ भी हम अगर पढ़ रहे हैं तो उसके जो अर्थ हैं, उसके पीछे लिखित सामग्री, उसका पूरा हम मार्मिक वर्णन को समझें और उसको समझते हुए उसके भाव को हम अमल करें। हमें जहाँ पर उस चीज़ का अमल करके उस चीज़ को दिखाना है। आप कोई चीज़ सुनते हैं तो उसके बाद कुछ सीखते हैं। तो पठन का मतलब क्या है कि हम अपने भाव को, उनको व्यक्त जो चीज़ें पढ़ रहे हैं उनसे कुछ सीख रहे हैं, व्यवहार में चेंजेस भी ले आ रहे हैं, साथ ही साथ उनके भाव को जो है ग्रहण भी कर रहे हैं, ताकि वो कथित चीज़ें जो कुछ भी हैं, लिखित सामग्री जो कुछ भी उसके सामने आपके रखी हुई है, उसका आपको अर्थ समझ में आए। आगे बढ़िए, देखिए जैसे ये पठन कौशल जो होता है बड़े स्तर के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है, प्राथमिक स्तर के लिए भी काफ़ी बढ़िया होता है, सभी स्तरों के लिए बहुमूल्य है, लेकिन उच्च प्राथमिक स्तर के लिए काफ़ी उचित होता है। और बच्चे अक्सर जो है ऐसे बहुत सारे बुक्स हैं और लेख हैं, इनको पढ़ के बहुत कुछ परिवर्तन लाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, पठन के अंतर्गत निम्नलिखित बातें शामिल है। पठन जब होता है तो इसके अंदर बहुत सारी बातें इंक्लूड होती हैं, बहुत सारी बातें इसमें सम्मिलित होती हैं, जैसे ध्वनि के प्रतीक को देखकर पहचानना। जो ध्वनि के प्रतीक है, क्योंकि क्या अक्सर क्या होता है कि पठन लिखा है हमने पढ़ा, हम जब पढ़ते हैं तो हम बोलते हैं राम घर, तो राम से हमारे दिमाग में रा अक्षर समझ में आता है, माँ की माँ माँ की मात्रा समझ में आती है, घर घा ऐसे बनता है, रा ऐसे बनता है, तो वो चीज़ें हमारे दिमाग में चलती रहती है। तो ध्वनि प्रतीक के द्वारा हम क्या करते हैं, पहचानते हैं। जैसे सुलेख बोला जाता है, सुलेख जिसको टीचर बोलता है और बच्चे डिक्टेशन कहते हैं, तो बच्चा बोल, टीचर से टीचर ने बोला कि राम जाता है, तो हमारे दिमाग में राम के लिए रा वर्ण, आपके माँ वर्ण समझ में आना, ध्वनि से हम उसको पहचानते हैं। तो हमें ये राम पढ़ना तो आता था, लेकिन हम जब ध्वनि उच्चारित हो रही है तो ध्वनि से मन में ही राम, जैसे अब राम कहा जा रहा है तो राम, आपको पता है राम कैसे लिखा जाएगा, तो आपके दिमाग में राम की छवि बन जाती है कि राम ऐसे लिखा जाएगा।
तो वो क्या है कि ध्वनि के प्रतीक को आप देख कर पहले देखे थे, ये पढ़े थे कई बार, अब आपको राम बोला जा रहा है तो अब आपको देखने की ज़रूरत नहीं और आप पढ़ के मतलब जैसे ध्वनि बोली जा रही है आप सुनकर उसको लिख दे रहे हैं, तो वो क्या है कि ध्वनि के प्रतीक को देखकर पहचानना। दूसरा है कि वर्गों के वर्गों के प्रयोग से शब्दों का निर्माण करना। आप जब कोई चीज़ पढ़े हो, आपने कभी तो का से कबूतर पढ़ा होगा ना, तो ये एक वर्ण है। फिर इनसे का से कबूतर होता है, का से कलम होती है, का से कमल होता है। तो आपने कमल के चित्र देखे होंगे, आपने कम, कमल जो है कभी लिखा हुआ पूरा पढ़ा होगा, तो इसमें क म ल तीन वर्ण मिलकर एक शब्द बन रहा है। तो वाक वर्गों के प्रयोग से शब्दों का निर्माण, तो का वर्ग में जितने वर्ग वर्ण आ रहे हैं उनका प्रयोग करके बनाना, ठीक है। चा वर्ग में जो आ रहा है उनका प्रयोग करके शब्दों का निर्माण करना। तो हम ये छोटे छोटे वर्ण होते हैं इन्हीं को तो जैसे आप देखो नल लिखा है, क्या लिखा हुआ है, नल लिखा हुआ है, न ल, ठीक है। तो ना तो अलग है, ठीक है, ना तो अलग है, ला भी तो अलग है, लेकिन न ल तो दोनों मिल गया तो नल बन गया। जल, जा अलग है, ला अलग है, दोनों अलग अलग वर्ण है, जब ये संयुक्त हो गए मिल गए तो एक शब्द बन गया। जल एक शब्द है, जल एक शब्द है। तो वैसे ही आपको ये बात रखनी होगी। उसका दूसरे नेक्स्ट पॉइंट है शब्दों के सार्थक इकाई को बांट कर पढ़ना। फिर हम क्या करते हैं, जैसे अभी से सार्थक इकाई को बांट के पढ़ना, तो नल जैसे हमने जल लिखा तो जल जब लिखा तो जा अलग पढ़ा, ला अलग पढ़ा, तो ये हो गया। जैसे अगर मान लीजिए हमने क्या लिखा, हमने लिखा फूल वाला, ठीक है, तो फूल वाला, तो हमने फूल अलग पढ़ा, वाला अलग पढ़ा, तो ये एक अलग अलग हो गया। तो यहाँ पर कि शब्दों के सार्थक इकाइयों में बांटकर उसको पढ़ने का भी प्रयास करना, क्योंकि हम जब बड़े शब्द नहीं पढ़ पाते हैं या छोटे बच्चे को हमें पढ़ाना तो उसको पढ़ाते हैं तो हम उसको बताते हैं वर प्लस माला वर माला, फूल प्लस माला फूल माला, घर प्लस वाला घर वाला, ठीक, दूध प्लस वाला दूध वाला, ठीक है। तो हम ऐसा क्या करते हैं, तोड़ तोड़ के सार्थक शब्दों में तोड़ देते हैं उनको इकाइयों में, फिर उनको पढ़ा पहले अलग अलग बताते हैं, फिर उनको पहले अलग पृथक बता दिए, फिर जोड़ के बता दिए। तो ये हम बांट के फिर उनको पढ़ने का सिखाते हैं और दोनों का अर्थ भी बताते हैं, ताकि जब उसको संयुक्त कर दें तो उनको समझ में आ जाए। तो ये चीज़ें समझ में आ जाती हैं। पठित सामग्री के विचारों को समझना, जो आपने सामग्री पढ़ी हुई है, जैसे आपने कोई निबंध पढ़ा, आपने हरिवंश राय बच्चन जी की जीवनी पढ़ी, आपने जो है अटल बिहारी वाजपेयी जी की जीवनी पढ़ी, तो उनके विचार को पढ़ा, उनके विचार की बहुत सारी कहानियों को पढ़ा, उनका जो एक संघर्ष रहा है वो पढ़ा, हरिवंश राय जी की जो बहुत सारी कथक कथ मतलब उन्होंने बहुत सारी कविताएँ लिखी हैं, जो कुछ भी है वो पढ़ा, आपने गोदान पढ़ा प्रेमचंद जी का, आपने बहुत सारी ऐसे जो है किंवदंतियाँ पढ़ी, मुहावरे पढ़े, तो आपने उन सामग्रियों से कुछ पढ़ा और उनके विचारों को समझना। आपने कबीर दास जी के बहुत सारे दोहे पढ़े हैं, सूरदास जी के बहुत कुछ पढ़ा, रहीम दास जी का पढ़ा, आपने रामायण पढ़ा वाल्मीकि जी का, तो बहुत कुछ आपने सीखा उन सब चीज़ों से। तो विचारों को समझना कि वो लोग जो चीज़ें लिख कर गए हैं या जो चीज़ें लिखित सामग्री के रूप में अवेलेबल हैं, आखिर इनके पीछे का क्या विचार है या क्या मत है जो वो समाज में या वर्गों में बताना चाहते थे, फैलाना चाहते थे।
तो ये क्या होता है कि हम जब ऐसी चीज़ें पढ़ते हैं तो इनके पढ़ने से हमारे सीखने का विकास होता है। उसके बाद पठित सामग्री पर अपना मंतव्य स्थिर करना। फिर जो सामग्री आपने पढ़ी या जो सामग्री जिन्होंने भी पढ़ी, आपने कोई निबंध पढ़ा, आपने कोई लेख पढ़ा, आपने किसी बाढ़ का वर्णन पढ़ा, आपने किसी जो है जो है कोई व्रत व्रत के बारे में पढ़ा या आपने कुछ और घटना हुई उसके बारे में पढ़ा, तो आपने उससे क्या मंतव्य को लिया, क्या सीखा। आपने कोई जो है दो बैलों की कथा जैसे आपने पढ़ी है, ठीक है, आपने वो दा, दादी का चिमटा जो एक बहुत छोटी कहानी है, हामिद लेके आता दादी के लिए, वो आपने पढ़ा, और आपने बहुत सारी ऐसी स्टोरी हैं आपने वो सब पढ़ी, तो उससे आपने क्या सीखा, उससे आपने अपने मन में क्या मंतव्य बनाया, अपने मन में क्या स्थिरता ले आई, क्या धारणा बनाई, उन सब चीज़ों से आपकी सामग्री बहुत इंपॉर्टेंट होती है। और ये पठन की कला ही इतनी निहित होती है जहाँ पर बहुत सारी बातें आपको बताई जाती है। तो मैं आज यहाँ पर बहुत डिटेल में आपको पॉइंट टू पॉइंट एक एक बात बताने का प्रयास करूँ ताकि आपके दिमाग में ये छाप बन जाए कि आप इस चीज़ को अच्छे से समझ पाएँ। और ऐसे पॉइंट आप जब मैं पढ़ा रही हूँ तो बहुत सारे बच्चे यहीं पर नोट डाउन कर सकते हैं और बहुत आराम से हर एक पॉइंट को लिख सकते हैं, ठीक है। और मैं आराम से इस बार पूरा सेमेस्टर से आपको फटाफट करवाने का पूर्ण प्रयास होगा। चलिए अब नेक्स्ट टॉपिक आज का है कि पठन के उद्देश्य, उद्देश्य क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या होता है। प्रश्न बनता है आपको कि पठन के उद्देश्य क्या है, पठन के उद्देश्य बताइए, पठन के उद्देश्य आप क्या समझते हैं, पठन के कोई दो उद्देश्य बताइए, पठन के कोई तीन उद्देश्य बताइए, ऐसे बहुत सारे प्रश्न आपको बनेंगे। तो आपको पठन के उद्देश्य बताने के लिए चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आपको काम करना होगा। तो पहला उद्देश्य क्या है कि वर्णमाला के सभी अक्षरों को पहचान कर पढ़ना। आप वर्णमाला में क ख ग घ अंगा, च छ ज झ ञ, ट ठ ड ढ आड़ा, त थ द ध न, प फ ब म, य र ल व, श श ख श ह चतरंगा, पूरा आपको क ख ग तो पहले वर्णमाला तो पूरा आना चाहिए। फिर उनकी एक एक पहचान करिए कैसे बन रहा है। आप सभी जानते हैं कि जितने भी वर्ण होते हैं उसमें जो छोटा आ होता है वो छिपा होता है, तो उनको पहचानना, उनको तोड़ तोड़ कर जो वर्ण बन रहे हैं उनको बनाना सीखना। तो ये पठन के उद्देश्य से हम ये चीज़ सीख पाते हैं। हम डायरेक्ट कलम या कमल नहीं पढ़ते, हम का से कमल पढ़ते हैं, का से कबूतर पढ़ते हैं। डायरेक्ट कबूतर, डायरेक्ट घर, डायरेक्ट को चाचा, डायरेक्ट जो है पानी, जल, ये सब नहीं पढ़ते हैं। हम उससे संबंधित जैसे का, का से कबूतर, खा से खरगोश, गा से गमला, तो का अक्षर पहचानना भी सिखाया जाता है। साथ ही साथ हमें कबूतर भी पहचानता है, कबूतर हमको असली में दिखता है तो बच्चा इसलिए बोल देता है कबूतर। गाय को देखता है गा से गाय, तो गाय को देखता है गाय, का से कुत्ता, तो कुत्ता को देखता है तो कुत्ता, वो बोल देता है। तो वर्णों के सभी अक्षरों को आप धीरे धीरे करके उसको पहचान करना सिखाएंगे। दूसरा है विद्यार्थियों की तीव्र गति से पठन का अभ्यास कराना। फिर उद्देश्य ये होता है कि जब बच्चे पढ़ते हैं, जैसे पढ़ना है, लिखा है कि आप जैसे कमल लिखा, कमल, इतना धीरे धीरे अगर कोई बच्चा पढ़ेगा तो फिर क्या, कमल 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 कमल, वो ना तो बहुत तेज़ी से बोलना है, ना तो बहुत व व इतना धीरे धीरे नहीं बोलना, इस तरह नहीं। तो आपको एक जो उचित आरोह अवरोह है, जो गति है, तेज बोलना धीरे, वो पढ़ना सिखाना, और ये अभ्यास से ही आएगा। स्वाध्याय की आदत डालना, सेल्फ पढ़ना, सेल्फ स्टडी करना, बुक से खुद से पढ़ना। कोई अखबार खुद अखबार पढ़ना कोई सिखाता नहीं है, ना ही कोई अखबार आपको सुनाएगा। आप अंधे हो तो अलग बात है कि कोई आपको अखबार रीड आउट करके बताए, ठीक है, अलेक्सा लगा दो, अलेक्सा अखबार रीड करके बताओ तो अलग बात है, नहीं तो नहीं। सेल्फ स्टडी करना, बुक्स पढ़ना, नॉवेल्स पढ़ना, स्टोरीज़ पढ़ना, तो ये चीज़ें आपको आनी चाहिए। यही होता है उद्देश्य जिसमें बच्चों को ये सारी चीज़ें सिखाई जाती हैं। आगे बढ़िए और बुक पढ़ा करिए, बहुत अच्छी आदत होती है। नेक्स्ट, आत्मविश्वास जागृत। जब हम सेल्फ स्टडी करते हैं, पढ़ते रहते हैं, तो हमारे अंदर खुद का एक, एक कहते हैं कि ना कॉन्फिडेंस है, कॉन्फिडेंस बहुत कुछ होता है। सबसे इम्पोर्टेंट मन, मजबूत मन होना चाहिए और कॉन्फिडेंस। कॉन्फिडेंस है तो आप हर चीज़ पढ़ने का प्रयास करो। बहुत सारे ऐसे स्पेल भी एक गेम होता है जो इंडिया में शायद होता है नहीं होता है, I am not sure about that, but बाहर जो है, बाहर की कंट्रीज़ में स्पेल भी करके एक गेम होता है, मतलब एक चैलेंजिंग गेम होता है जिसमें जो है मीनिंग वो स्पेलिंग बोली जाती है, मतलब वर्ड बोला जाता है और उसकी स्पेलिंग करेक्ट बच्चे को बतानी रहती है। और काफ़ी बड़े मतलब ऐसे ऐसे वर्ड होते हैं जैसे पंद्रह पंद्रह बीस बीस मतलब लेटर्स होते हैं जिनको मिलाकर एक वर्ड बनता है। तो ऐसे ऐसे बड़े बड़े तो गेम होता है, बच्चे जीतते हैं, प्राइज़ मनी मिलती, बहुत कुछ होता है, उसको कहते हैं स्पेल बी। इंडिया में होता है कि नहीं होता मुझे नहीं मालूम। तो वो सारी चीज़ें क्या होती है, धीरे धीरे करना सीखना, तो ध्वनि का भी हो, साउंड का पूरा इफेक्ट समझ में आता है, फिर वो स्पेलिंग वगैरह भी आती है, तो काफ़ी बढ़िया रहता है। छात्रों की एकाग्रता और तत्परता रुचि जागृत करना, बच्चों की जो एकाग्रता है, कॉन्फिडेंस है, उसको बिल्डअप करना, हर चीज़ के साथ के सीखने के तत्पर बनाना, पढ़ने के लिए उनको आगे करना, उनकी रुचि को जागृत करना ताकि वो नेक्स्ट नेक्स्ट डेली सीखते जाएँ। उचित हाव भाव के साथ पढ़ने के एक सही हाव भाव होना चाहिए। आपकी दशा, दुर्दशा, गति, आपका जो व्यवहार है, जो चीज़ें हैं, उस चीज़ों को लेकर वो एकदम सही तरीके से सुचारू रूप से होनी चाहिए ताकि बच्चे को पढ़ने में समझ में आए हाँ कि हाँ चीज़ें हैं, उस योग्य बन जाए। इंद्रियों को क्रियाशील रखना, जब आप पढ़ रहे तो एक्टिव रहो, जब आप पढ़ रहे हो तो आप एक्टिव रहो, आपको नींद नहीं आनी चाहिए, आपको जो है वो यॉकिंग कहते हैं, जवाई वगैरह नहीं आनी चाहिए, बहुत कुछ नहीं होना, आप इधर उधर ना दिमाग लगाओ, खिड़की के बाहर मत झाँको वगैरह वगैरह। लेखक के मनोभाव को स्पष्ट ढंग से समझने की योग्यता विकसित करना। और सबसे अच्छी बात ये होती है कि जब आप कोई स्टोरी पढ़ रहे हो, किसी का निबंध पढ़ रहे हो, किसी का ऑटोबायोग्राफी पढ़ रहे हो, तो उसके पीछे इस लेखक ने बेचारे ने क्या लिखा है वो पढ़ो, ताकि वो क्या बताना चाहता है, वो समाज में क्या मैसेज देना चाहता है, वो पढ़ने का भाव समझने का प्रयास करना। तो ये हमारी सारी ऐसी खूबियाँ होती। पठन का उद्देश्य यही होता है ताकि ये पठन का उद्देश्य में आप तीन चार पॉइंट लिख सकते हैं, क्योंकि जैसे एग्ज़ाम में पूछे तो आप एग्ज़ाम में लिख पाओ ना। चलिए आगे नेक्स्ट नेक्स्ट टॉपिक है पठन की विधियाँ। जो ये पठन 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 हम इतना पढ़ रहे हैं तो इसके तरीके क्या क्या हैं, क्योंकि हमें इन्हें बच्चे को बताना है तो हम कैसे बता सकते हैं, कैसे कर सकते हैं। तो पहला है कि वर्ण उच्चारण विधि, क्योंकि हमारी जो नौकरी रहेगी वो प्राइमरी में रहेगी, तो प्राइमरी के बेस शुरुआती में छोटे बच्चों से करना है, तो वर्ण बताओ, पहले वर्ण को पहचान करवाओ कि ये ये वर्ण है, आपके ऐसे ऐसे चीज़ें पढ़नी है। तो वर्ण उच्चारण की विधि, वर्ण को पहले पहचाना, उसके बाद उसका एक का, का, ख, ग, ग, अंगा, च, छ, ज, झ, इ, ट, ठ, ड, ढ, अण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, मतलब पूरा वर्ण बताओ, ठीक है। धीरे धीरे करके अक्षर बोध, फिर अक्षरों से अवगत करवाओ, अक्षर बोध समझाओ। ध्वनि साम्य विधि, ध्वनि से रिलेटेड, जैसे का बोलो तो आपके दिमाग में का की जो छवि है, जैसे का बोला गया तो का कोई लिख के नहीं लिखा है, आपके दिमाग में का छप जाए, आपके दिमाग में, आपके आंखों में, नेत्रों में ना का छप जाए कि ये का है। आपको बोला जाए पा तो पा छप जाए। इस तरीके से आप धीरे धीरे करके ध्वनि साम्य विधि करो, मतलब ध्वनियों से उस बच्चे को जोड़ दो। पहले तो दिखाओ, जोड़ो कि बेटा ये पा है, बेटा ये पा है, बेटा ये पा है, बेटा ये पा है। उसके बाद जब बेटा सीखे तो उसको पा बोलो तो उसके दिमाग में ये छवि पा की अपने आप बन जाए। देखो और कहो विधि। उसके बाद फिर बोर्ड पे लिख दो, बोर्ड पे आप खा लिख दो, उसके बाद बोलो कि जिस बच्चे से बोलूँगा वो बताएगा। तो ये क्या लिखा है खा, ये क्या लिखा है गा, ये क्या लिखा है चा, ये क्या लिखा है इया, ये क्या लिखा है आड़ा, तो इसे कि बच्चा बता पाए। उसके बाद अनुकरण विधि, फिर टीचर बोलता है राम जाता है, बच्चे बोले राम जाता है, राम खाता है, तो फिर उस चीज़ का अनुकरण करना कि राम खाता है, राम एक लड़का है, तो बच्चों का भी अनुकरण करना होना चाहिए कि राम एक लड़का है। तो इस तरीके से वर्ण उच्चारण भी हो जाएगा, बच्चे ध्वनि को भी समझेंगे, बच्चे देख कर ही बोर्ड पर बताएंगे। तो इस तरीके से बहुत सारे तरीके जैसे पठन विधियों का इस्तेमाल करके हम पढ़ाने में इन इन चीज़ों का इस्तेमाल करके बच्चे को काफ़ी अच्छा, तेज़ और काफ़ी बढ़िया बना सकते हैं, सिखा सकते हैं। आगे बढ़िए, अब बात करते हैं पठन का मूल्यांकन। पठन का मूल्यांकन का क्या मतलब, जैसे आज पठन के बारे में, कल मैं आपको लेखन के बारे में बताऊंगी। आज का मेरा मोटो ये है कि पठन के बारे में पढ़ा, एक टॉपिक कॉन्सेप्ट क्लियर, एक टॉपिक कॉन्सेप्ट क्लियर, एक टॉपिक दस पार्ट बना के नहीं पढ़ना, क्योंकि आपको पता है कि आपके एग्जाम में पूरी चीज़ें इतनी डीप में नहीं पूछी जाती हैं, ठीक है। चलिए, क्लास अगर पसंद आ रही है, अच्छी लग रही है तो लाइक तो बनता है, फटाफट लाइक करिए जिन्होंने क्लास को लाइक नहीं किया, क्योंकि मंदिर में आना है तो घंटी ज़रूर बजाना है। चलें चलिए देखते हैं। ये जो पठन का टॉपिक मैं आपको पढ़ा रही हूँ, कल मैंने क्लास आपको और ली थी, इनके जो क्वेश्चंस होंगे वो भी साथ ही साथ होते चलेंगे, ताकि हमारा लास्ट एग्जाम के टाइम में ना हमारे सर पर बर्डन ना रहे कि अरे यार अभी ये भी करना है। तो इसके लिए वो क्वेश्चंस आपको क्लासेस बाय शालिनी में मिलेगा, तो वो लिंक ज़रूर सभी लोग टेलीग्राम पर दिया गया है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि क्वेश्चंस वहाँ से आप करके नोट्स बना लीजिए। क्वेश्चन से पीडीएफ मैं दे दूँगी। चलिए आइए पठन के मूल्यांकन की बात। मूल्यांकन का मतलब एनालिसिस करना, जांच करना। क्या है, क्या छात्र वर्णमाला के सभी वर्गों की पहचान कर पढ़ सकता है कि नहीं? पठन करवाने का क्या मूल्यांकन है? आप जब ऐसे करवा रहे हो तो उसके पीछे का क्या मूल्यांकन करोगे? तो मतलब ये है, ये जानना कि बच्चा जितने वर्ग बांटे गए हैं, का वर्ग, चा वर्ग, टा वर्ग, पा वर्ग, क्या बच्चा उसमें वर्गों में जितने वर्ण हैं उनको पढ़ पा रहा है? क्या वह इतना सक्षम हो गया कि इन चीज़ों को पढ़ पा रहा है कि नहीं? तो इस चीज़ का मूल्यांकन करना, इस चीज़ से आपको ये पता चलेगा कि हाँ उसकी पठन की क्षमता कितनी वो सीखी गई, या उसने कितना सीखा, या उसको अब कितना सिखाना है या बताना है।
फिर है क्या छात्र वर्णों के मेल के से शब्द निर्माण कर सकता है? क्या अच्छा पहचानना तो सीख गया मान लो, तो क्या उन वर्णों के मेल करके मिला करके उसका शब्द निर्माण कर सकता है, ऐसा कुछ बना सकता है, तो वो बताना। क्या छात्र वाक्यों को समुचित रूप से पढ़ सकता है? जैसे कोई राम लिखा है कि अंगूर लिखा है, सेब लिखा है, सेब खाता है बंदर, केला खाता है बंदर, ठीक है, तो गाय घास खाती है, तो क्या इन सब चीज़ों को वो पढ़ पा रहा है कि नहीं पढ़ पा रहा है? क्या छात्र उचित लय के साथ पढ़ पा रहा है, एक सही लय के साथ पढ़ पा रहा है? कविता तो लय के साथ पढ़ी जाती है, वीर तुम बढ़े चलो, हम ये हम वो, कदम कदम बढ़ाए, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो हम क्या देखते हैं कि लय होती है ना लास्ट में, तो क्या कुछ उचित लय ताल के साथ वो पढ़ पा रहा है कि नहीं पढ़ पा रहा है, इन चीज़ों को देखना, इन चीज़ों को जानना समझना। क्या छात्र विधि और विधाओं के उपयुक्त तरीके से पढ़ पाता है? क्या छात्र जो है कहाँ पर रुकना है, विराम चिन्ह कहाँ पर है, क्या है, इनके तरीके से पढ़ पा रहा है या बस पढ़ता जा रहा है, क्या अर्थ को समझ रहा है? पठन सामग्री का अर्थ ग्रहण कर रहा है कि नहीं, बस पढ़ता ही जा रहा है या उसको अर्थ भी समझ में आ रहा है कि जो कविता पढ़ी उस कविता का क्या मतलब है, कोई निबंध पढ़ा तो उस निबंध में क्या बातें कही गई, रामायण पढ़ा तो रामायण की चौपाई से क्या हुआ, तो मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं। क्या छात्र जो मुहावरे या लोकोक्तियाँ या सूक्तियाँ ये सारी चीज़ें जो उसमें दी गई हैं, क्या बच्चा उससे रिलेट कर पा रहा है, क्या उन चीज़ों को वो सीख पा रहा है? तो ये भी चीज़ें काफ़ी महत्वपूर्ण होती है और सीखना भी काफ़ी बढ़िया होता है, ताकि आप जब कोई कहानी पढ़ रहे हो, कुछ भी पढ़ रहे हो, तो मुहावरे आपको समझ में आए, आपको उस छोटी छोटी सूक्तियाँ समझ में आए, समाज से संबंधित कोई बातें हैं वो समझ में आए। क्या छात्र शब्द स्पष्ट और शुद्ध उच्चारण पढ़ सकता है, क्या क्लियर तरीके से उसको प्रोनाउंशिएट कर पा रहा है उच्चारण, राम श्याम, राम, गाम, घर, घी, दूध, मक्खन, मलाई, जो कुछ भी लिखा हुआ है, क्या वो सही सही उच्चारण कर पा रहा है, सही सही अर्थ ग्रहण कर पा रहा है? तो ये सारा पठन का मूल्यांकन होता है। अगर हम पढ़ना सिखा रहे हैं, अभ्यास करवा रहे हैं, तो हम इन चीज़ों को जांच पड़ताल भी करते रहते हैं। आगे बढ़िए, उसके बाद है क्या छात्र हाव भाव और आरोह और बलाघात के साथ पढ़ता है, मतलब कहाँ पर तेज बोलना है, कहाँ धीरे बोलना है, कहाँ पर छोटी की मात्रा लगानी, कहाँ पर बड़ी की मात्रा लगानी, तो क्या इन सब चीज़ों को ध्यान में रख कर वो पढ़ पा रहा है, एकाग्रता के साथ पढ़ रहा है या इधर उधर देखते हुए पढ़ रहा है, आधा तीहा पढ़ रहा है, छोड़ छोड़ के पढ़ रहा है, सब ध्यान रखना। अब आइए कुछ प्रश्न हैं वो भी देखते हैं। पठन कितने प्रकार का होता है? दो, स्वसर और मौन। स्वसर मतलब जोर जोर से पढ़ना, तीन चार घर के लोगों को बताना। मौन का मतलब एक कोने में बैठ के चुपचाप पढ़ना। पठन का उद्देश्य क्या होता है? तो उद्देश्य में क्या कहते हैं कि विद्यार्थियों को तीव्र गति से पढ़ने का अभ्यास कराना और स्वाध्याय की सेल्फ स्टडी की आदत डालना, आत्म आत्मविश्वास को जागृत करना, बच्चों में एकाग्रता तत्परता को जागृत करना। आगे बढ़िए, पठन कौशल का सिद्धांत क्या है? ये जो कौशल हैं एक प्रकार से कह सकते हैं, इनका सिद्धांत क्या है? तो पठन का अर्थ लिखी हुई सामग्री को पढ़ना, उसके बारे में सोचना, विचार करना, उसके भाव को समझना और फिर उसको जो है उसी के हिसाब से व्यवहार करने का या अपने व्यवहार को उसी तरीके से प्रदर्शित करना सीखना।
चलिए यहाँ तक क्लियर, सबको समझ में आया, बेसिक बातें समझ में आ रही, क्लियर कॉन्सेप्ट है। लाइक तो बनता, जिन्होंने लाइक नहीं कहती अच्छी क्लास को फटाफट लाइक करिए। आगे बढ़िए, अब बात कर लेते हैं पठन कौशल का महत्व। इनके महत्व में क्या चीज़ें हैं? तो महत्व पहला पॉइंट है, मैंने पॉइंट वाइज लिया ताकि आपको भी पॉइंट वाइज चीज़ें याद है, आप आराम से लिख पाएँ। तो पठन शिक्षा प्राप्ति में बहुत सहायक होता है, काफ़ी अच्छा होता है, आपको पढ़ाई लिखाई में बहुत हेल्प करता है, बहुत कुछ आप सीख पाते हैं, आपके ज्ञानोपार्जन का एक साधन होता है, बहुत कुछ सीखते हैं, बहुत कुछ आपको जानने को मिलता है। फिर उसके बाद आपको उचित बल दिया जाना चाहिए, आपको माध्यम से कहाँ पर हमें जोर दे के पढ़ना है, क्या करना है, किसके हिसाब से किस तरीके से पढ़ना है, वो सब सिखाया जाता है। आपको पढ़कर विषय वस्तु के भाव को समझने के लायक बनाया जाता है, आपको समझने के तरीके को समझाया जाता है, आप इतने सक्षम बनो कि उसको सीख पाओ। बच्चों को धीरे धीरे समझाया जाता है, विराम चिन्ह आदि से भी अवगत करवाया जाता है, यहाँ पर रुकना है, यहाँ पर ठहरना है, यहाँ पर थोड़ा लंबा लंबा बोलना है, आपको भाव ग्रहण करने की क्षमता डेवलप करवाना है, शब्द भंडार में वृद्धि करना है, जो ढेर सारे शब्द का कलेक्शन आपके पास नहीं है उसमें आपकी ग्रोथ करनी है, आपको खुद पढ़ने के लिए बार बार करना ताकि आप बच्चे खुद से मन लगे, जो खुद से बुक्स वगैरह पढ़ते हैं वो भी काफ़ी अच्छे रहते हैं, क्वेश्चंस खोज के लिए आते हैं, पूछते हैं, बहुत कुछ करते हैं, तो काफ़ी बढ़िया हो जाता है। आप सेल्फ स्टडी करो, अच्छा है। आगे बढ़िए, उसके बाद पठन के प्रकार, तो दो प्रकार तो ऊपर बताए थे इनके बारे में। इनके बारे में क्या है, स्वसर का मतलब क्या होता है कि स्वर सहित पढ़ते हुए अर्थ ग्रहण करना, मतलब जोर जोर से आवाज़ भी निकाल के पढ़ रहे हो और अर्थ भी ग्रहण कर रहे हो। या पठन की प्रक्रिया प्रारंभिक होती है, ठीक है, स्टार्टिंग की होती है, और स्वसर पठन भावानुकूल करना चाहिए, भावों के साथ होना चाहिए। इस प्रक्रिया के द्वारा आत्मविश्वास भी बढ़ता है और इसके माध्यम से अशुद्धियों की भी पहचान होती है। जहाँ बच्चा गलत प्रोनाउंसिएट करता रहता है, जहाँ पे गलत उच्चारण करता है तो समझ में आता है, टीचर फिर वहीं टोक के उनको रोकने के सिखाने का प्रयास करता है। सही उचित आरोह अवरोह का, बल का, उतान का, अनुतान का, गति का, लय का अभ्यास करता है और सीख जाता है, ठीक है। तो ये आपको प्रश्न पूछे कि सुस्वर पठन क्या होता है तो आप बढ़िया लिख सकते हैं। फिर मौन पठन क्या होता है, मौन के द्वारा हम गहराई से अर्थ ग्रहण करते हैं, चिंतन मनन करते हैं, तर्क करते हैं, सोच विचार करते हैं और मन में पढ़ते हुए उसके विकास, उसका अर्थ लेने का प्रयास करते हैं। और हमारा ध्यान जो है विषय वस्तु की जो एक निहित विचारधारा होती है उस पर डिपेंड होता है। एकाग्रचित होकर हम पढ़ते हैं, धीरे धीरे करके हर चीज़ को सीखते हैं। और इसमें मौन में क्या होता है कि मानसिक प्रतिक्रिया जो मेंटल एक्टिविटी है वो ज़्यादा परफॉर्म के साथ काम करती है और हम उन्हीं के साथ उसको लेके आगे सीखते हैं और बढ़ते जाते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स आज की क्लास आपकी लगभग अप्रॉक्स twenty four twenty five minute की हो रही है, पच्चीस मिनट की क्लास है। मैंने आप सभी को क्लास दी। आज हमने क्या पढ़ा एक बार मैं पूरा रिकॉल करती हूँ, क्योंकि बहुत सारे बच्चे क्लास लेट हो ज्वाइन कर रहे हो। तो डेली कोशिश करिए कि आप लोग अपने चार बजे शाम को आपकी क्लासेस हो रही है। मैं टाइम आपका, आप लोग एक क्लास, मैं एक मतलब आपके लिए और क्लासेस करूँगी, लेकिन आप लोग का ये टाइम फिक्स है, यही टाइम आपका रहेगा।
आप लोग एक क्लास जो बच्चे नहीं देख पा रहे हैं वो इस बात तो क्लास में बाद में देख लें, तो आपके लिए ही हेल्पफुल रहेगा। और आपकी और जो क्लासेस होगी वो लेट नाइट सात आठ बजे के आसपास होगी, लेकिन अभी कुछ दिन बात करेंगे, ठीक है। तब तक हम यहाँ पर ऐसे क्लास कर लेंगे। अब आइए टॉपिक देखते हैं। तो पठन का अर्थ क्या है, पूरा टॉपिक मैंने आपको क्लियर बताया। पठन के अर्थ से प्रश्न बने तो आराम से लिख लीजिए। पठन के अंतर्गत क्या क्या बातें शामिल होती हैं, कुछ कुछ पॉइंट्स को लिख दीजिए। उसके बाद इनके उद्देश्य क्या होते हैं, इनके उद्देश्य क्या लाभ है, वो बात बता दीजिए। पॉइंट वाइज मैंने पूरा लिया हुआ है। उसके बाद इनकी जो विधियां हैं कि क्या क्या तरीके कैसे बता सकते सिखा सकते हैं, वो आप बता दीजिए। फिर आप जो है इनके जो मूल्यांकन क्यों हैं, आखिर हमने पठन का मूल्यांकन हम क्यों करें, तो उससे संबंधित कुछ बातें हैं। फिर उसके बाद तीन चार प्रश्न थे। उसके बाद आपके इसका महत्व क्या है ये बताइए। महत्व के बाद प्रकार के बारे में परिभाषा से अवगत कराते हुए आराम से लिख दिए। तो इतना आपका पूरा कंप्लीट आज का टॉपिक था। तो पठन का जो टॉपिक था वो मैंने पूरा करवा दिया। कल मैं आपको इसी के आगे लेखक का जो कौशल है वो पूरा बताऊंगी, ताकि आपका जो कौन कौन सा, और आप लोग की ये जो क्लासेस है हर सब्जेक्ट की क्लासेस में दो दो दिन करूँगी, ताकि आपका हर कॉन्सेप्ट क्लियर होता चले और क्लासेस भी हमारी होती चले। क्लास पसंद आए लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। कोई प्रॉब्लम होती है कमेंट बॉक्स जरूर पूछे। क्लास कैसी लगी कमेंट बॉक्स जरूर बताइएगा। Bye bye, take care, best of luck.